इधर केंद्रिय नागरिक उड्डियन मंत्री जोतरादित सिंधिया सीधे गांधी परिवार पर टिपणी करने से परहेस करते थे लेकिन अब आकरामक रुख अपनाते हुए सीधे हमले कर रहे हैं उन्होंने राहुल गांधी की ओर से विदेश में बयान देने के मामले पर देश से माफी मांगने की मांग की है उन्होंने राहुल गांधी के बयान को भारत माता के सम्मान को ठेस पहुचाने वाला बताया और अगर कोई भी नागरिक भारत माता की आन बान शान में ठेस भारत ये नागरिक अगर भारत माता और इस भारत की आन बान और शान को ठेश पहुँचाए वो भी विदेश जाकर विदेशी संसद में विदेशी कारिक्रमों में तो जरूर अपने देश की प्रती अगर ऐसा भाव हो तो जरूर मैं मानता हूँ प्रफिरौंसे उन्हें आकर जरूर्माफी मांगनी के अपने भ्वाशण में भारत की आलोचना की थी, इसके बात सही लगातर बीजेपी के ओर से उनसे माफी मांगने की बात कही जा रही awakening regarding दिगज नेताओं का कहना है कि माफी मांगनी चाहिए राहुल गांधी को जिस तरह का बयान उन्होंने विदेशी धर्ती पर अपने देश के लिए दिया और ऐसे में अगर जोत्रादित सिंधिया की बात की जाए तो इससे पहले देखा गया कि वे गांधी परिवार पर सीधी की टिपणी करने से बचते थे लेकिन इस बार सिंधिया भी आकरामक हुए उन्होंने भी राहुल गांधी के बयान की निंदा की